Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस rane holdings की फाइनेंशियल ईयर 2023 की सेकेंड क्वार्टर की रिजल्ट आउट हो चुकी है। तो गाइस इस वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि कंपनी ने सितंबर 2022 की क्वार्टर में कैसी परफॉर्म की है, क्या क्या पॉइंट्स इंप्रूव हुई है एंड कहाँ कहाँ पे कंपनी ने डिटोरिएट की है, और कंपनी की फंडामेंटल्स भी चेक करेंगे और समझेंगे कि क्या ये कंपनी पैसे लगाने लायक है या नहीं, एंड उसके साथ साथ हम लोग कंपनी की टेक्निकल्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए कंपनी की फंडामेंटल analysis करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस अगर इस कंपनी की बिजनेस के बारे में डिस्कस करें तो ये कंपनी खुद से कोई भी बिजनेस में इन्वॉल्व नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ राणे ग्रुप की एंड उसकी ट्रेडमार्क की होल्डिंग कंपनी है। This company was founded back in 1929 and its headquarter is located in Chennai, India. ये company both BSE and NSE में लिस्टेड है। तो अभी अगर इस कंपनी की कुछ इंपॉर्टेंट फिगर्स के बारे में बात करें तो 1310 करोड़ की है कंपनी की मार्केट कैप, 36.7 की पी है, 4.43% है कंपनी की ROCE and 1.33% है कंपनी की return on equity. Last six months के रिटर्न 49.3% है एंड लास्ट तीन साल की सेल्स ग्रोथ 1.81% के आसपास निकल के आ रही है। कंपनी अभी अपनी बुक वैल्यू से बहुत ही ज़्यादा ऊपर ट्रेड कर रही है। डिविडेंड यील्ड 1.31% है एंड फेस वैल्यू दस रुपये की है। तो अभी अगर इस कंपनी की सितंबर क्वार्टरली की रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो सितंबर 2022 की क्वार्टर की अनऑडिटेड स्टैंडअलोन फाइनेंशियल result आप लोगों के सामने है एंड यहाँ पे जितने भी सारे फिगर्स दिया हुआ है वो सब लैक्स में है। तो गाइस सबसे पहले हम लोग कंपनी की इनकम चेक करते हैं। तो सितंबर 2022 की क्वार्टर में कंपनी ने अप्रॉक्सीमेटली 40 करोड़ की इनकम जनरेट किया है और अगर ये जून 2022 की क्वार्टर एंड सितंबर 2021 की क्वार्टर से कंपेयर किया जाए तो जून 2022 की क्वार्टर में कंपनी ने अप्रॉक्सीमेटली 29 करोड़ की इनकम जनरेट किया था एंड सितंबर 2021 की क्वार्टर में अप्रॉक्सीमेटली 34 करोड़ की इनकम। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे and quarter on quarter basis पे दोनों में ही कंपनी की जो इनकम ग्रोथ है वो बहुत ही बढ़िया निकल के आ रही है। तो अभी अगर इस कंपनी की नेट प्रॉफिट मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बारे में डिस्कस करें तो सितंबर 2022 की क्वार्टर में कंपनी ने अप्रॉक्सीमेटली 21 करोड़ की प्रॉफिट पोस्ट किया है। जून 2022 की क्वार्टर में कंपनी ने अप्रॉक्सीमेटली 14 करोड़ की प्रॉफिट पोस्ट किया था एंड सितंबर 2021 की क्वार्टर में अप्रॉक्सीमेटली 17 करोड़ की प्रॉफिट। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे and quarter on quarter basis पे कंपनी की जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो इनकम ग्रोथ की तरह ही बहुत ही बढ़िया निकल के आ रही है।
तो अभी अगर इस कंपनी की प्रॉफिट मार्जिन के बारे में डिस्कस करें तो प्रॉफिट मार्जिन की जो ग्रोथ है वो ऑलमोस्ट फ्लैट ही निकल के आ रही है, मतलब प्रॉफिट मार्जिन जो है वो ऑलमोस्ट सेम सेम ही निकल के आ रही है सितंबर 2022 की क्वार्टर में कंपेयर टू जून 2022 की क्वार्टर एंड सितंबर 2021 की क्वार्टर। और रही बात कंपनी की ईपीएस की, मतलब अर्निंग्स पर शेयर की, तो जो कंपनी की ईपीएस की ग्रोथ है वो भी कंपनी की प्रॉफिट एंड इनकम ग्रोथ की तरह ही both year on year basis पे and quarter on quarter basis पे बहुत ही बढ़िया निकल के आ रही है। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो सितंबर 2022 की क्वार्टर में कंपनी ने हर एक जगह पे इंप्रूवमेंट दिखाई है। हर एक ग्रोथ सितंबर 2022 की क्वार्टर की पॉजिटिव में है। हाँ, हो सकता है कहीं पे कम ग्रोथ दिखाई है, हो सकता है कहीं पे ज़्यादा ग्रोथ दिखाई है, लेकिन सितंबर 2022 की क्वार्टर की हर एक ग्रोथ कम या ज़्यादा पॉजिटिव में ही है। तो ओवरऑल जो रिजल्ट है सितंबर क्वार्टर की वो बहुत ही बढ़िया निकल के आ रही है। तो अभी अगर इस कंपनी की बैलेंस शीट की हेल्थ के बारे में डिस्कस करें तो हाफ ईयरली बेसिस पे कंपनी की रिजर्व के साथ साथ डेट भी इंक्रीज हुई है, लेकिन अगर देखा जाए तो डेट स्लाइटली ज़्यादा इंक्रीज हुई है कंपेयर टू कंपनी की रिजर्व, मतलब बैलेंस शीट की हेल्थ तो डिटोरिएट हुई है एंड उसके साथ साथ अगर ओवरऑल देखा जाए तो डेट की कंपेरिजन में स्लाइटली कम पॉजिटिव रिजर्व मौजूद है कंपनी के पास। तो ओवरऑल जो बैलेंस शीट की हेल्थ है वो भी वीक ही निकल के आ रही है। तो अभी अगर इस कंपनी की कैश फ्लोज के बारे में डिस्कस करें तो कैश फ्लोज की जो कंडीशन है वो भी डिटोरिएट हुई है। तो फाइनेंशियल ईयर 2021 में कंपनी के पास जीरो कैश फ्लोज मौजूद थी, जो कि अभी डिटोरिएट होकर नेगेटिव 34 करोड़ की हो चुकी है। तो बैलेंस शीट की हेल्थ की तरह कैश फ्लोज की जो कंडीशन है वो भी वीक ही निकल के आ रही है। और रही बात कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो गाइस सितंबर क्वार्टरली की शेयर होल्डिंग पैटर्न आप लोगों के सामने है। तो सितंबर की क्वार्टर में प्रमोटर्स एंड एफआईआईज ने बाइंग करी है एंड डीआईआईज ने सेलिंग करी है। एंड अगर तीन साल की कंपैरिजन में देखा जाए तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि धीरे धीरे डीआईआईएस जो है वो इस कंपनी में लगातार सेलिंग कर रही है एंड इसी रीज़न के वजह से इस कंपनी में पब्लिक की जो होल्डिंग है वो भी इंक्रीज हो रही है टाइम के साथ साथ। एंड अगर पब्लिक में देखा जाए तो पब्लिक में कई सारे बड़े रिटेलर्स की होल्डिंग है एंड अगर ये सब कुछ कैलकुलेट करते हो तो इस कंपनी में हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है वो अप्रॉक्सीमेटली 36.4% के आसपास निकल के आ रही है। तो गाइज अभी कंक्लूजन पे आते हैं कि क्या आप लोगों को इस कंपनी में पैसा लगाना चाहिए या नहीं। तो देखो guys, company fundamentally slightly on the weaker side पे है एंड कंपनी पॉजिटिव ग्रोथ तो शो कर रही है, लेकिन ग्रोथ की जो रेट है, ग्रोथ की जो नंबर्स है वो बहुत ही ज़्यादा कम है। यहाँ पे आप लोग R O C and return on equity के वैल्यूज देख सकते हो एंड लास्ट तीन साल की सेल्स ग्रोथ भी देख सकते हो। तो कंपनी की ग्रोथ तो हो रही है लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा स्लो है एंड सितंबर क्वार्टरली की जो रिजल्ट है वो भी बहुत ही बढ़िया निकल के आई है। तो ऐसे में मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगा कि सिंपली अगर कंपनी के ऊपर भरोसा है तो ही इस कंपनी में पैसा लगाओ, अदरवाइज सिर्फ और सिर्फ अवॉइड दिस कंपनी।
एंड एक पॉजिटिव ग्रोथ वाले स्टॉक को मैं क्यों अवॉइड करने के लिए बोल रहा हूँ, उसके पीछे का जो लॉजिक है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो देखो गाइस, आप लोग स्टॉक मार्केट में क्यों पैसा लगाते हो, ताकि कम से कम समय के अंदर आप लोगों का जो रिटर्न है वो रिटर्न है वो मैक्सिमाइज हो पाए। आप लोग इसीलिए ऐसा स्टॉक ढूंढते हो कि जिसमें मुझे रिटर्न बहुत ही बढ़िया मिले, रिटर्न मैक्सिमम रिटर्न मिले, आप लोग ऐसा स्टॉक ढूंढते हो। तो सिंपली ये स्टॉक में आप लोगों को मैक्सिमम रिटर्न विद इन कम टाइम पे, मतलब विद इन मिनिमल टाइम आप लोगों को मैक्सिमम रिटर्न इस कंपनी की तरफ से नहीं मिलने वाला है। देखो लॉन्ग टर्म में लॉस नहीं करवाएगी ये कंपनी, ये तो देख के लग ही रहा है, लेकिन मैक्सिमम रिटर्न भी इस कंपनी की तरफ से नहीं मिलने वाला है। इससे और भी कई गुना ज़्यादा अच्छे स्टॉक्स आप लोगों को इस कंपनी में, सॉरी इस स्टॉक मार्केट में मिल जाएगा। वो सब कंपनी में पैसा लगाओ। बाकी अगर कंपनी के ऊपर भरोसा है then you can definitely go for it. तो गाइज अभी अगर इस कंपनी की टेक्निकल्स के बारे में डिस्कस करें तो यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एनएससी के डेली चार्ट पे। तो गाइज सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि कंपनी में अभी चल क्या रहा है। तो गाइज कंपनी अभी अपनी 200 की मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रही है, मतलब कंपनी अभी ऑफिशियली अप ट्रेंड में है। एंड आज ही के दिन कंपनी ने अपनी न्यू 52 वीक हाई भी हिट किया है। लेकिन अगर देखा जाए तो अभी ये कंपनी अपनी 971 रुपीज़ की जो लेवल है यहाँ से बहुत ही ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर फेस कर रही है। एंड इसी सेलिंग प्रेशर के चलते आज ये कंपनी 971 रुपीज़ के आसपास की हाई लगाने के बाद नौ सौ सत्रह रुपये के आसपास क्लोजिंग किया है। एंड अगर आप लोग एक चीज़ नोटिस करोगे तो इसकी जो ऊपर की लेवल है, मतलब 971 रुपीज़ की जो लेवल है, यहाँ से कंपनी हर टाइम एक बहुत ही ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर फेस करती है। एंड इसी सेलिंग प्रेशर के चलते यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे हाई वीक रिजेक्शन कैंडल देखने को मिल जाएगा। तो गाइस अभी अगर इस कंपनी में फ्रेश एंट्रीज के बारे में बात करें तो सबसे पहले मैं स्विंग ट्रेडर्स के बारे में डिस्कस कर देता हूं। तो देखो guys, simply swing traders stay away from this company, क्योंकि कंपनी मैक्सिमम टाइम एक ही रेंज के अंदर कंसोलिडेट करती है। एंड अगर कभी ये कंपनी ऊपर जाती भी है तो वो बहुत ही ज़्यादा सडन मूव होता है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो ऐसे मूव को कैप्चर कर पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो सिंपली ये लक के ऊपर बन जाता है, लक के ऊपर बात बन जाता है। तो simply stay away from this company अगर आप लोग स्विंग ट्रेडर हो तो। और रही बात शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स की एंड लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की, तो देखो गाइस बात बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अभी एंट्री मत लो, आइदर इस कंपनी को रिजेक्शन फेस करके 200 मूविंग एवरेज या तो फिर इससे एटलीस्ट इससे नीचे गिरने दो, या तो फिर कंपनी को सक्सेसफुली 971 रुपीज़ के ऊपर क्लोजिंग करने दो। अभी एंट्री मत लो, आइदर इसको नीचे गिरना है तो नीचे गिरने दो, या तो फिर ऊपर जाना है तो ऊपर जाने दो। उसके बाद ही इस कंपनी में short term and long term के लिए एंट्री प्लानिंग करना। बाकी आप लोग जो नेक्स्ट फिफ्टी टू वीक हाई है वो अप्रॉक्सीमेटली 1248 रुपीज़ के आसपास एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. लेवल्स तो मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया है, लेकिन मैं यही सजेस्ट करूँगा कि कोई भी स्विंग ट्रेडर इस कंपनी में स्विंग ट्रेड प्लान मत करना। बाकी अगर खुद के रिस्क पे जाना चाहते हो तो मैं क्या ही बोल सकता हूँ।
तो guys that's it for this video. अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइज अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर भी मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys, and definitely guys stay safe.